भागलपुर में गंगा के जलस्तर में लगातार हो रही वृद्धि से जहां जिले के कई गांव प्रभावित हो चुके हैं, वहीं अब इसका असर एनएच अस्सी पर भी देखने को मिल रहा है। सबौर के पास एनएच अस्सी सड़क पर गंगा का पानी ओवरफ्लो कर रहा है और लोग उसको पार कर रहे हैं। वहीं विभाग के द्वारा एक तरफ सैंड बैग दिया जा रहा है जिससे पानी का दबाव सड़क पर ना पड़े, लेकिन फिर भी पानी सड़कों पर चल रही है। वहीं कयास लगाए जा रहे हैं कि पानी की यही रफ्तार रही तो सड़क कटने की भी संभावना जताई जा रही है। यह सड़क भागलपुर को साहेबगंज, मिर्जा चौकी होते हुए बंगाल तक जोड़ती है और अगर सड़क कट जाती है तो इस सड़क पर आवागमन बाधित हो सकता है। वहीं शहर के तटवर्ती इलाकों में गंगा का जलस्तर बढ़ने से सैकड़ों घर जलमग्न होने लगे हैं। बाढ़ के पानी में डूबने से पांच लोगों की मौतें भी हो चुकी हैं। शहर के तटवर्ती क्षेत्र के मोहल्लों में बाढ़ का पानी घुस जाने से तबाही का मंजर है। नारायणपुर प्रखंड में भी गंगा का जलस्तर तेजी से बढ़ना शुरू हो गया है। लोग पलायन करना शुरू कर दिए हैं। कुछ लोग टीला कोटी, टीएनबी कॉलेजिएट और हवाई अड्डा मैदान में शरण लिए हुए हैं। बाढ़ पीड़ितों का साफ तौर पर कहना है कि हम लोग अपने गांव को छोड़कर सुरक्षित रहने के लिए जहां भी आशियाना बना है, वहां प्रशासन को हम लोगों का तनिक भी ख्याल नहीं है।
जिला प्रशासन से कोई सुविधा आपको यहाँ मिला?
कोई सुविधा नहीं है।
शंकरपुर डेरा से।
क्या दिक्कत हुआ वहाँ से यहाँ हवाई अड्डा है?
वहाँ पे बाढ़ आ गया, पूरा पानी आ गया।
पूरा पानी आ गया है। जिला प्रशासन से देखने आया कोई पदाधिकारी?
अभी कोई नहीं आया है।
प्रथम इंटर स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा में उत्तीर्ण और बीपीएससी से अनुशंसित नए राजस्व कर्मचारियों का 12 दिवसीय प्रशिक्षण आज से शुरू हो गया है। यह प्रशिक्षण 16 सितंबर तक जारी रहेगा। राजस्व एवं भूमि सुधार द्वारा नवनियुक्त राजस्व कर्मचारियों का जिला स्तरीय प्रशिक्षण कार्यक्रम के उद्घाटन सत्र में भागलपुर जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन ने अपने उद्बोधन से कार्यक्रम की शुरुआत की। उद्घाटन सत्र का यह आयोजन समीक्षा भवन भागलपुर में आयोजित किया गया। बताते चले कि जीरो माइल स्थित रेशम भवन में 104 नवनियुक्त राजस्व कर्मचारियों को यह प्रशिक्षण दिया जा रहा है। नए राजस्व कर्मचारियों के प्रशिक्षण के उद्घाटन सत्र के दौरान एडीएम, डीसीएलआर, अमीन, पुराने राजस्व कर्मचारियों के अलावा जिला योजना पदाधिकारी, जिला लेखा पदाधिकारी भी प्रशिक्षण देंगे। जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन ने बताया कि नए राजस्व कर्मचारियों के आने से जो भी पेंडिंग आवेदन है, चाहे मोटेशन के हो या अन्य अंचल या हल्का का कार्य है, उसमें भी गति आने की संभावना है।
राजस्व कर्मचारी ज्वाइन किए हैं, 100 से ज़्यादा कर्मचारियों ने अपना योगदान दिया है। तो उन लोगों की ट्रेनिंग आज से शुरुआत आज से शुरू हुई है। दो सप्ताह जो है ट्रेनिंग चलेगा, उसके बाद ये अंचलों में जाएंगे और विभिन्न हलकों में राजस्व संबंधी जो कार्य हैं वो शुरू करेंगे। कर्मचारियों की काफ़ी कमी थी, इनके आने से निश्चित रूप से जो पेंडिंग आवेदन है म्यूटेशन के या अन्य जो अंचल का और हल्का का काम होता है वो आगे आने वाले समय में काफ़ी उसमें तेज़ी आएगी, ये हम लोगों को उम्मीद है।
जोगसर थाना क्षेत्र के दीपनगर मोहल्ला स्थित काली ठाकुर लेन के मुन्ना राय की पत्नी रेखा देवी शुक्रवार को दोपहर करीब एक बजे कपड़ा धोने के दौरान बाढ़ के पानी के चपेट में आ गई। परिजनों ने बताया कि रेखा देवी शुक्रवार दोपहर कपड़ा धोने गंगा किनारे गई थी। कपड़ा धोने के लिए जैसे पानी में उतरी, उनका पांव फिसल गया और वह डूब गई। स्थानीय लोगों की मदद से महिला के शव को पानी से निकालकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। बाढ़ की चपेट में डूबी महिला के शव को पोस्टमार्टम हाउस से निकालने के बाद तिलका मांझी आदमपुर मुख्य मार्ग में रखकर घंटों मुख्य मार्ग को जाम कर दिया। प्रदर्शनकारियों का कहना था कि हम लोगों का घर हर साल बाढ़ में डूब जाता है, जबकि यहाँ 80 घरों से ज्यादा घर हैं। वहीं प्रदर्शनकारियों ने यह भी बताया कि बाढ़ की चपेट में आने से कई लोग मर रहे हैं, बीमार हो रहे हैं, डायरिया से परेशान हैं। प्रशासन की उदासीनता को लेकर मृत महिला के शव को बीच सड़क पर रखकर प्रशासन को इत्तला करना चाहते हैं कि जल्द से जल्द सभी बाढ़ पीड़ितों को सरकार के द्वारा मिलने वाली सरकारी सुविधा मुहैया कराएं।
ये है कि हर साल हम लोग बाढ़ में डूब जाते हैं। हम लोगों का घर लगभग अस्सी घर है जो दीपनगर काली ठाकुर लेन में है, वो सब घर में पानी है, सांप है, ना जाने क्या क्या जहरीला चीज़ है। और कई लोग डायरिया से पीड़ित हो गए। कल एक महिला जो है वो मुंह धोने के मुंह धोने के लिए गई और फिसल गई और डूब गई। इनका नाम रेखा देवी है, इनके पति का नाम मुन्ना राय है। घर काली ठाकुर लेन, दीपनगर, भागलपुर।
नवगछिया में वाणिज्य कर विभाग लगातार उन कारोबारियों के प्रतिष्ठानों और गोदामों पर छापेमारी कर रही है जो सिर्फ इनपुट टैक्स क्रेडिट के माध्यम से जमा करते हैं और इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर के माध्यम से या तो बिल्कुल ही कर का भुगतान नहीं करते हैं या न के बराबर करते हैं। ऐसे व्यापारी अपनी बिक्री में या तो मुनाफा नहीं दिखाते हैं या खरीद के अनुपात में बिक्री कम दिखाते हैं। इसी बाबत नौगछिया स्थित अरुण पान मसाले के प्रतिष्ठान और गोदाम में राज्य कर सहायक आयुक्त धर्मदेव कुमार के नेतृत्व में जीएसटी विभाग की टीम ने छापेमारी की। जांच में पाया गया कि प्रतिष्ठान के मालिक ने पूरी जीएसटी अवधि में सिर्फ आईटीसी के माध्यम से ही कर का भुगतान किया है। साथ ही उन्होंने अपनी बिक्री में मूल्य वृद्धि नहीं की है। भौतिक सत्यापन में लगभग 10 लाख रुपए का माल भंडारित मिला। व्यवसायी इससे संबंधित कोई कागजात नहीं दिखा सके, जिसके चलते पान मसाला व्यवसायी का सारा माल जब्त कर लिया गया। बताया गया कि विधि सम्मत कार्रवाई करते हुए जुर्माना वसूला जाएगा। भारत माता की रक्षा के लिए रजौन प्रखंड के सखरा गांव के रहने वाले राजेश कुमार चौधरी का पुत्र सुधांशु कुमार हंसते हंसते अपने देश के लिए प्राणों को न्यौछावर कर दिया। सेना के शहीद जवान सुधांशु कुमार का अंतिम संस्कार शहर के बरारी घाट पर किया गया। शहीद जवान की अंतिम यात्रा में हजारों की संख्या में लोग पैदल और मोटरसाइकिल से शामिल हुए। जवान के दादा ने जहां उन्हें मुखाग्नि दी, वहीं सेना के जवानों ने शहीद जवान को सलामी दी। शहीद जवान सुधांशु भारत चीन सीमा के लद्दाख गलवान घाटी में तैनात थे। इसी दौरान 21 अगस्त को बॉयलर फटने से वह बुरी तरह झुलस गए थे। एक सप्ताह जिंदगी और मौत से लड़ने के बाद 30 अगस्त को शहीद हो गए। वहीं शहीद जवान के दादा और चाचा का कहना है कि सेना के द्वारा सूचना मिली थी कि उनका पोता बुरी तरीके से घायल हो गया है, जिसके बाद शहीद जवान के माता पिता वहां गए हुए थे, लेकिन 30 तारीख को जवान ने शहादत प्राप्त कर ली।
में फिर उसका ट्रीटमेंट चला।
तो रिकवरी हो रहा था, ऐसा नहीं था कि ठीक था, लेकिन फिर अचानक तीस तारीख के रात में ग्यारह बजे रात में माता पिता लोग सब देख के लौटे ही थे, लेकिन फिर हॉस्पिटल के बगल में रूम उन लोगों को मिला हुआ था। फिर दस बजे लगभग मिल के आए थे और ग्यारह बजे फिर डॉक्टर ने कॉल किया उन्हें कि स्थिति खराब हो रहा है, आप लोग वापस आइए।
सुखराज राय इंटर स्कूल नाथनगर में तरंग मेधा उत्सव 2022 का आयोजन हुआ, जिसका समापन आज धूमधाम से किया गया। इस उत्सव में अलग अलग प्रतियोगिता में तकरीबन 119 बच्चों ने हिस्सा लिया। प्रतियोगिता में प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय स्थान पर आए प्रतिभागियों को विद्यालय के प्रभारी प्रधानाध्यापक डॉक्टर वसीम रजा एवं शिक्षकों ने पुरस्कृत किया। विभिन्न प्रतियोगिता में प्रथम स्थान पर पेंटिंग में मोहम्मद मुदस्सिर, सामान्य ज्ञान में आयुष कुमार, सूरज कुमार, क्रॉसवर्ड में चंदन कुमार सफल रहे। तरंग मेधा उत्सव 2022 सुखराज राय के नोडल शिक्षक प्रवीण कुमार यादव थे।